Hello what's up and welcome back to Piku Editography. First of all आपको अपनी फ़ोटो को Lightroom एप्लीकेशन में शेयर कर लेना है। देन आप लोग को इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको पहले इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको सेकेंड वाला ऑप्शन कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा इंक्रीज करना है और थोड़ा इंक्रीज करना है। कॉन्ट्रास्ट को आपको 29 में रखना है, ठीक है। उसके बाद हाइलाइट्स को थोड़ा डिक्रीज करना है। हाइलाइट्स को डिक्रीज करने के बाद आपको शेडो को थोड़ा इंक्रीज करना है। उसके बाद आपको व्हाइट्स को थोड़ा इंक्रीज करना है। नेक्स्ट आपको ब्लैक्स को थोड़ा डिक्रीज करना है, ठीक है। आपको 80 के अप रखना, इन डिक्रीज करना है ब्लैक्स को। ये हो गया। उसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है कलर्स पे। देन आपको मिक्स पे क्लिक करना है। देन आपको रेड के सिचुएशन को थोड़ा डिक्रीज करना है। देन आपको ह्यू को थोड़ा इंक्रीज करना है। आप नेक्स्ट पे क्लिक करना है। देन आपको सिचुएशन को थोड़ा डिक्रीज करना है। देन लुमिनेंस को थोड़ा इंक्रीज करना है, ठीक है। और थोड़ा इंक्रीज कर लेना है लुमिनेंस को। लुमिनेंस को इंक्रीज करने के बाद आपको येलो पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको सिचुएशन को थोड़ा इंक्रीज करना है। देन आपको ह्यू को भी इंक्रीज करना है, ठीक है। उसके बाद ग्रीन के ऊपर क्लिक करना है। देन ग्रीन की सिचुएशन को थोड़ा इंक्रीज करना है। देन ह्यू को भी इंक्रीज करना है, ठीक है। उसके बाद आपको ब्लू के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। ब्लू के ऊपर क्लिक करने के बाद सिचुएशन को इंक्रीज करना है ब्लू की, ठीक है। ह्यू को ज़ीरो में रखना है। देन आपको कर देना है डन, ठीक है। डन करने के बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। देन आपको सिंपली सेकंड वाला ऑप्शन क्लैरिटी को थोड़ा इंक्रीज करना है। उसके बाद आपको डिहेस को थोड़ा इंक्रीज करना है, थोड़ा इंक्रीज करना है, ठीक है, डिहेस को। नेक्स्ट आपको विग्नेटिक को थोड़ा डिक्रीज करना है, थोड़ा डिक्रीज करना है विग्नेटिक को। ये हो गया है। उसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको फास्ट शार्पनिंग को थोड़ा इंक्रीज करना है, ठीक है, थोड़ा इंक्रीज करना है शार्पनिंग को। उसके बाद आपको सिंपली नीचे आना है, नीचे नॉइस रिडक्शन को थोड़ा इंक्रीज करना है।
उसके बाद आपको कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा इंक्रीज करना है, थोड़ा इंक्रीज करना है कॉन्ट्रास्ट को। नेक्स्ट आपको कलर नॉइस रिडक्शन को इंक्रीज करना है। कलर नॉइस रिडक्शन को आपको 90 में रखना है, ठीक है। उसके बाद आपको लास्ट वाला ऑप्शन स्मूथनेस को थोड़ा इंक्रीज करना है, ठीक है। ये हो गया है, एडिटिंग का काम हो गया है, ठीक है। तो आप देख सकते हो। उसके बाद थोड़ा डिटेल्स को भी थोड़ा इंक्रीज करना है, ठीक है। ये हो गया, तो आप देख सकते हो फ़ोटो पहले कैसा था और अब कैसा हो गया और कितना यूनिक और प्रोफेशनल लग रहा है फ़ोटो को देखने में। एंड वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू.